कल भारत और बांगलादेश के मैच में एक बंदा दिखा, हाथ में डंडा लिये हुए था हम सबी हैरान रह गए कि ये बंदा डंडा लिये हुए आखिर कर क्या रहा है जब इसका कारण पता चला तो ये जानकर और ज्यादा हैरानी हुई कि भाई ऐसा भी होता है इस शक्स का नाम है डी रागवेंद्र, रागवेंद्र से ज्यादा इन्हें रगु कहकर बुलाया जाता है रगु भारती टीम के थ्रोडाउन एक्सपर्ट है यानि इनका काम नेट्स पर अभ्यास के दौरान होता है इक इन बुधवार को जब टीम के खिलाडी मैदान पर बांगलादेश का मुकाबला कर रहे थे तब रगु भारती टीम की मदद कर रहे थे अब एक थ्रोडाउन एक्सपर्ट आखिर कैसे मैच के दौरान भारती टीम की हेल्प कर रहा था आईए आपको बताते हैं दारसल भारत ने मैच में पहले खेलते हुए 20 ओवर में 184 रन बना डाले और बांगलादेश को जीतने के लिए 185 रनों का टार्गेट मिला वहीं बांगलादेश ने पहले 7 ओवर में 70 से ज्यादा रन बनाए और एक भी विकेट नहीं खोया मैच में दूसरी पारी के दौरान जब बांगलादेश की टीम बल्ले बाजी कर रही थी तो बारिश आ गई और इसी कारण बांगलादेश को 16 ओवर ही खेलने को मिले बारिश के बाल जब दोबारा मैच शुरू हुआ तो बांगलादेश को जीतने के लिए 16 ओवर में 151 रनों का टार्गेट मिला यानि बाकी बचे 9 ओवर्स में 85 रन बनाने थे इस समय तक एडिलेट का मैदान गीला हो चुका था और भारते खिलाडियों की जूतों में बार बार मिट्टी चुपक रही थी इससे उनके फिसलने का डर था और फिर चोट लगने का भी ऐसे में रगु ने अपने हाथों में एक ब्रश थामा और बाउंडरी के बाहर मुर हो रही है और हर कोई उनकी तारीफ करता हुआ नजर आ रहा है कुछ लोग टीम इंडिया की जीत में उन्हें परदे के पीछे का हीरो बता रहे हैं बुद्वार 2 नवंबर को खेले गए माच में टीम इंडिया ने बांगलादेश को हरा दिया इंडियन टीम ने इस रुमां को भारत के पाले में खीच लिया विराट कोली और आरशदीप सिंग ने भी जीत में एहम योगदान दिया मैं हूं करिमा आप देख रहे हैं दी ललन टॉप आपके ग्यान की गहराई नापने के लिए ललन टॉप क्विज मौके पर दो जबाब और मौके पर ही पाओ इनाम सोंबार से शुक्रवार रात 9 बजे सिर्फ ललन टॉप पर याद रखो कक्का की बात जो कही गई है नॉलिच पर हाल लगाओ आल पाइदा दे लगाओ का पाइदा तो फटाक से डाउंलोड करो ललन टॉप आप और आज आओ 9 बजे ग्वेस खेलने के लिए हमारे साथ